नमस्कार दोस्तों, बहुत बार आप सब मुझे कमेंट करते रहते हैं, जब भी मैं पढ़ाता हूं आप एक ही कमेंट करते हैं, सर आप तो कट ऑफ बताओ इस साल का एमपी पुलिस का कट ऑफ क्या जाएगा, है ना। जैसे पता नहीं मैं कोई ज्योतिष हूं या अंतर्यामी हूं, तो आपको पता है कि कट ऑफ के फेवर में मैं कम ही रहता हूं और बहुत फैक्चुअल बात करना पसंद करता हूं। तो मैंने इस चीज का एक सॉल्यूशन निकाला है। इस साल का कट ऑफ क्या रहेगा मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है और मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप भी इस चक्कर में मत पड़िए। लेकिन हम पिछले साल के कट ऑफ के बारे में जरूर एक बार स्टडी कर सकते हैं कि पिछले साल का कट ऑफ क्या रहा है ना। तो आज के इस वीडियो में हम सारी चीजों पे चर्चा करेंगे, पिछले साल का कट ऑफ क्या रहा। आपको पता है तीन प्रकार की पोस्ट होती है इसमें, एक डिस्ट्रिक्ट फोर्स होती है, एक आर्म फोर्स होती है और एक आपकी रेडियो यानी जो टेक्निकल पोस्ट होती है। तो इन सब चीजों पे फटाफट बात करते हैं, उसके आधार पे आप समझ लीजिए कि इस साल का कट ऑफ भी लगभग उसी के आसपास रह सकता है, है ना। बाकी फिर चीजें मैं आपको बताता हूं। तो देखिए, आपको पता है कि टोटल सामान्य ड्यूटी, अगर जनरल ड्यूटी की बात करें तो 7090 पद इस बार है। और अगर हम आर्म्ड फोर्स की बात करें, स्पेशल आर्म्ड फोर्स, विशेष सशस्त्र बल, तो उसकी वैकेंसी 2646 है। अगर विशेष सशस्त्र बल को छोड़ दिया जाए जनरल ड्यूटी से तो डबल फोर डबल फोर यहाँ पे हो जाता है। रेडियो ऑपरेटर जो टेक्निकल एग्जाम होता है उनके लिए फिर यहाँ पे विशेष पद है जो कि 321 है। और कई सारे स्टूडेंट्स हैं, नोटिफिकेशन में वैसे लिखा हुआ है, आपको पता है कि अगर आप रेडियो ऑपरेटर के लिए भी एग्जाम देना चाहते हैं तो आपके दो पेपर होंगे। पहला पेपर तो सबके लिए कॉमन है, अगर आप टेक्निकल पोस्ट पे जाना चाहते हैं तो एक अलग से पेपर होगा जिसमें ये सारे विषय आपके पूछे जाएंगे। वीडियो को रोक के आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। मैं बहुत जल्द इस पर एक वीडियो बनाऊंगा, रेडियो की जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं कि किस प्रकार का पेपर आता है, क्या चीजें होती है, उस पर अलग से वीडियो हम बनाएंगे। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। ये डिस्ट्रिक्ट फोर्स है यानी जो जनरल ड्यूटी, तो यहां पे लिखा हुआ है सारा, आप आराम से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जैसे यहां पे लिखा है यूआर अनरिजर्व्ड कैटेगरी का, तो यूआर ओपन, ओपन मतलब इसके अंदर सब लोग आ गए, 80 का कट ऑफ गया। आपको पता है 100 नंबर का पेपर होता है और 100 नंबर में से 80 का कट ऑफ लास्ट ईयर गया था। ओरिजिनल पीडीएफ अभी भी व्यापम की वेबसाइट पे डली हुई है, वहीं से मैंने डाउनलोड करके ये बनाया है, आप भी देख सकते हो। फीमेल की बात करें तो यूआर का अनरिजर्व्ड का फीमेल का कट ऑफ 67 गया था। ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ जो है 73.56, ओबीएस का 77, ओबीसी का 77, ओबीसी फीमेल का 72.9, एससी ओपन, एससी फीमेल, यह सब दिया हुआ है। मैं चाहता हूं वीडियो को रोक के आराम से यहां पे देख लें। इस साल का कट ऑफ पेपर का लेवल लगभग वही रहने की संभावना है जो पहले था, तो आप मा, मानसिक रूप से तैयार हो जाइए कि भैया इतने नंबर तो अपने को लाने हैं, है ना। अगर इसी के बाद हम बात करें SAF की, स्पेशल आर्म्ड फोर्सेस की, तो उसमें आपको पता है कि केवल ये लड़कों के लिए होता है, इसलिए महिलाओं का यहाँ पे नहीं है कट ऑफ। उसके अलावा आप यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हैं क्या है। और अगर रेडियो ऑपरेटर के लिए आप जाना चाहते हैं तो आपको पता है 100-100 नंबर के दो पेपर्स होते हैं, आउट ऑफ 200, 200 नंबर में से नंबर लाने पड़ते हैं, तो यहां पर वो कट ऑफ आपको यहाँ पे सब कुछ दिखाई दे रहा है।
है ना। देखिए, मैं आपको एक चीज हमेशा समझाता हूं कि मैं क्यों कट ऑफ के फेवर में नहीं रहता हूं। पहली चीज, आप अपना खुद का कट ऑफ सेट करें कि सर मुझे इतने नंबर लाने हैं, है ना। मैं आप यहां पे अपनी कैटेगरी हिसाब से देख लीजिए, फिर भी आप चाहते हो हर प्रकार से सेफ रहना, अगर आप कैटेगरी विशेष से हैं तो आप 70 का टारगेट रखिए, जनरल से हैं तो आप 80 का टारगेट रख के पढ़ाई करिए, बल्कि उससे ज्यादा की। देखिए, कट ऑफ हमेशा दो चीजों पे डिपेंड करता है, कितने लोगों ने पेपर दिया और पेपर का लेवल क्या रहा। लोग अभी से कट ऑफ बताना चालू हो गए इतना, मैं आपको बताऊं पेपर हुआ ही नहीं अभी, तो पेपर होगा, पेपर का लेवल समझ में आएगा, कितने लोगों ने पेपर दिया वो पता चलेगा, एवरेज बच्चों के मार्क्स क्या जा रहे हैं, उसके बाद हम एक अनुमान लगा सकते हैं कि भाई शायद ये हो सकता है। अभी से अगर कोई कट ऑफ बता रहा है या अभी से आप कट ऑफ के पीछे पड़ रहे हो, मेरा मानना है कि इस समय कट ऑफ के बारे में बताने वाला तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन पूछने वाला मूर्ख है, क्योंकि पेपर ही नहीं हुआ तो कैसे कोई अभी से आपको कट ऑफ बता देगा। और ये कट ऑफ के चक्कर में मत पड़िए। चलिए, मैंने कहा कि चलो कट ऑफ इस बार 70 जाएगा, तो क्या आपका पढ़ाई करने का तरीका बदल जाएगा क्या? आप पढ़ोगे तब भी उतनी शिद्दत के साथ, उतनी मेहनत के साथ। तो अपना खुद का एक टारगेट सेट करिए कि यार मुझे 80 नंबर लाना है, मुझे 85 नंबर लाना है, उतने के लिए मेहनत करनी है। क्या आएगा क्या होगा वो बात की बात है, उसके हिसाब से काम करेंगे और अपना बेस्ट देंगे, जी जान एक लगा देंगे और बेस्ट से बेस्ट नंबर लाने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए बहुत ज्यादा मैं इस पे चर्चा नहीं करना चाहता हूं। मैं जब भी क्लास लेता था, ये आपका एक बहुत कॉमन क्वेश्चन होता था, तो हमने एक चार्ट बना के आपको बता दिया कि भाई ये पिछले साल का कट ऑफ है, आप लगभग मान सकते हो कि इस साल भी ये जा सकता है। बाकी पेपर होने दीजिए, बाकी बातें बाद में करेंगे। अभी अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, ज्यादा से ज्यादा अपनी तैयारी को मजबूत करिए, सारे विषयों को अच्छा करिए। मैथ्स रीजनिंग का सबसे ज्यादा रोल है। आप समझें कि 80 में से या 70 में से 65 प्रश्न तो आपके मैथ्स और रीजनिंग की बदौलत आ सकते हैं। तो मैथ्स रीजनिंग बहुत अहम रोल प्ले करता है कांस्टेबल के एग्जाम में, उसको मजबूत करिए। हर चैप्टर सीखना है, हर चैप्टर की प्रैक्टिस करनी है, कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि ये अपने से नहीं आता। हर चीज को सीख कर जाइए, हर चीज को मजबूत बना के जाइए। बाकी एक टॉक सेशन, एक रणनीति का वीडियो है जो शायद डल गया होगा या डलने वाला होगा यूट्यूब पर, वो आप देख लेना। उसमें मैंने पूरी बात करी है कि आने वाले 15 दिन 20 दिनों में किस तरीके से हमें पढ़ाई करनी चाहिए, क्या शेड्यूल होना चाहिए, वो वीडियो आप सब लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और विनर्स के साथ आप काफी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हम आपके लिए क्या-क्या चीजें दे रहे हैं वो एक बार आप देख लीजिए। कोर्स आपके पास होगा शायद, लगभग सभी बच्चों ने कोर्स लिया ही है, 499 का है, टेस्ट सीरीज इसके अंदर इंक्लूड है, आप इसको ले सकते हो। टेस्ट सीरीज अलग से लेने की जरूरत नहीं है। अलग से टेस्ट सीरीज लेना है तो दो ऑप्शन है। एक हमने ई बुक निकाली है जो ओनली 20 रुपीज की है, इसमें आपको 20 पेपर्स मिलेंगे विद सॉल्यूशन। तो पीडीएफ विनर्स की एप्लीकेशन से आप डाउनलोड कर सकते हो, इसका चार्ज ओनली 20 रुपीज है। इसके अलावा यहाँ पे एमपी पुलिस कांस्टेबल की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है, ये आपको 99 में मिलेगी, जिसमें 40 पेपर्स आपको मिलने हैं। ये अंतिम समय में जितने ज्यादा से ज्यादा टेस्ट लगाओगे उतना आपका फायदा है, ये ध्यान रखिए।
एक दिन में अब समय आ गया कि दो टेस्ट आपको लगाने हैं और टेस्ट का एनालिसिस और उसकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से करनी है, तो ये सब चीजें आप कर सकते हैं, ठीक है। और इस संडे को मैं एडवांस मैथ्स की एक बड़ी मैराथन क्लास लेकर आ रहा हूं। अभी मैंने इसी संडे एक मैराथन क्लास ली थी अरिथमेटिक की। अगले संडे रोज रात को आठ बजे तो मैं आपके लिए क्लास ले रहा हूं यूट्यूब पे जो फ्री है। इसमें हमने अब मैथ्स के मॉक टेस्ट चालू कर दिए हैं। इसमें अब डेली आपको मैथ्स के मॉक टेस्ट में सॉल्व करा रहा हूं, तो आठ बजे एक तो ये क्लास अटेंड कर लेना। इसके अलावा बाकी टीचर्स भी रीजनिंग, साइंस, एमपी सबकी क्लासेस चल रही है, वो अटेंड करिए। और संडे को भी मैथ्स की मैराथन क्लास तो रखी है, अन्य विषयों की भी मैराथन क्लास रहेगी, इनको भी अटेंड करना। इस बार हम पूरे एडवांस मैथ्स का इसमें रिवीजन करने वाले हैं, तो ये क्लास भी आप जरूर अटेंड करिएगा। तो उम्मीद है कि अब आप कट ऑफ कट ऑफ नहीं करेंगे, क्लियर हो गया है। पढ़ाई करो यार, ये सब मोह माया से ऊपर उठो और अपनी मेहनत को, मेहनत पे बल दो, अपनी तैयारी को मजबूत करो और कट ऑफ और इन चक्करों से ऊपर उठो। मेरी यही सलाह है। बाकी फिर आगे आप समझदार हैं, आगे आपकी जो इच्छा है उसके आगे तो किसी की इच्छा चल ही नहीं सकती। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। खुश रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care.